आज मैं बनाओंगी क्रीमी फ्रूट सैलेड उसके लिए मैं इंग्रीडियन्स दिखा देती हूं पहले आप कल लैपको पाइनैपल, समॉल साइज मिल्क पैक रीम, मायूनीज, एक उरूट एक बॉल मेकरोनी बोईल की उए एक प्लेट अनार एक प्लेट केलो की एक बॉल सेफ इन्हें मैंने इस साइज में कट किया है एक प्लेट अंगूर पाउडर शुगर टेस्ट के अकोडिंग हम इसमें अड़ करेंगे और बदाम कर्श किये वे बड़े साइस का मैं बाउल लूँगी ताकि मैं इन चीजों को इजिली मिक्स कर सकूं सबसे पहले मैं से मैक्रोनी एड़ करूंगी अनार अनार सेफ, अंगूर, केले, सारे फ्रूट्स एड़ करने के बाद मैं इस अच्छे से पहले मिक्स कर लूँगी अच्छे से मैं मिक्स कर लिया है इसके अंदर अब मैं पाइनपल अट करूंगी और साथी पाइनपल का जोस भी बडाम अट करूंगी फ्रूट्स किया हुए और इससे पहले मिक्स कर लेंगे हम इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम मैं इसके अंदर मिल्क पैक क्रीम एड़ कर दूँगी अगर हमें यह कम लगी तो हम और एड़ करेंगे तीसरा डिबा भी मिल्क पैक का हम इसमे अड़ कर देंगे क्रीम डाल के मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है अम मैं इसके अंदर मायोनीज अड़ कर दूँगी अब इसे अच्छे से मैंने मिक्स कर लिए हैं अब मैं इसके अंदर पाउडर शुगर आड़ करूंगी त्टी टेबल स्पून और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अगर आपको मीठा जादा पसंद हो तो आप जादा यूज़ कर सकते हैं मैंने इसमें शुगर एट करने के बाद अच्छे से मिक्स कर लिए हैं यह बनके त्यार है मैं से अलग से बाल में निकाल लोगी क्रीमी फ्रूट सालेड की रेसिपी मैंने थ्यार कर लिया है भूधी मज़े की रेसिपी है आप इसे इस तरह ट्राइ करें आपको पसंद आएगी और अगर आपको पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक करें इसको शेयर करें और मुझे कमेंट करके बताएं आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें अलाँ आफिस